पैसा आज के समय में सबसे कीमती चीज होती है जिसे हर कोई कमाना चाहता है और कमाता भी है। हमने हमेशा पढ़ा व सुना है कि जीवन में ये चीजें सबसे महत्वपूर्ण होती है जिसमें रोटी, कपड़ा व मकान शामिल है, परंतु आज के समय के हिसाब से इस कहावत को बदलने की जरूरत है। इस कहावत में रोटी, कपड़ा, मकान के साथ पैसे को भी जोड़ा जाना चाहिए, क्योंकि आज पैसों के बिना लगभग हर काम असंभव है। पैसे कमाने के हजारों तरीके आपको मिल जाएंगे, पर क्या आप पैसों को बचाने के तरीके जानते हैं? अगर नहीं जानते हैं तो आपको इस वीडियो में को आसान Money Saving Tips में बताने जा रहा हूं। अतः आप इस वीडियो को अंत तक देखें ताकि आपको इसके बारे में पूरी जानकारी मिल सके। पैसा बचाना क्यों जरूरी है? आप इस बात से तो वाकिफ है कि पैसों की जरूरत दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही है, परंतु इनमें कमाई के संसाधनों में कमी आ रही है, जिसका सबसे महत्वपूर्ण कारण है बेरोजगारी। आज की बचत कल की कमाई, इस कहावत के बारे में तो आप जानते ही होंगे। वैसे ही आपको पैसे बचाने के कई फायदे हैं जो कि आपके निजी व सामाजिक जीवन से जुड़े हैं। तो चलिए जानते हैं पैसे बचाने के उन आसान से तरीकों के बारे में जो आपको जानने चाहिए और पैसों की बचत करनी चाहिए। पैसे बचाने के कुछ आसान तरीके, आइए समझते हैं उन आसान से तरीकों के बारे में। वन वन फालतू खर्चों को कहें गुड बाय। अक्सर ऐसा देखा गया है कि एक सामान्य व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं से ज्यादा खर्च करता है, जैसे कि बिना मतलब की चीजें खरीदना और बिना मतलब के कार्य में पैसे बहाना। तो ऐसा न करे, आपको केवल वहीं पर खर्च करना चाहिए जहां आपको लगे कि मुझे यहां पैसे खर्च करने की जरूरत है। अगर आप अपनी कमाई से ज्यादा खर्च करते हैं या जितना कमाते हैं और उतना की खर्च कर देते हैं तो ऐसा न करें, इससे आपकी सेविंग्स पर असर पड़ता है और आप पैसे नहीं बचा पाते हैं। पैसों की बचत करने के लिए बेमतलब के खर्चों को बंद करें। टू, घरेलू खर्चे को सीमित करें। अगर आप एक महिला है और घर के खर्चों के अलावा आप पैसा सेव करना चाहते हैं तो आपको इसके लिए अपने घरेलू खर्चों को कम करना पड़ेगा। घरेलू खर्चों में आवश्यक चीजों के अलावा कुछ अन्य चीजों पर पैसा खर्च न करें, इससे आपकी saving में बढ़ोतरी होगी। थ्री, अनचाहे इंस्टॉलमेंट से हाथ खींचे। कई बार ऐसा भी देखा जाता है कि पैसा बचाने के चक्कर में एक सामान्य व्यक्ति कई अलग-अलग कंपनियों में अपना पैसा निवेश करते हैं। कई बार यह फैसला सही साबित होता है तो कई बार यह फैसला गलत भी साबित हो सकता है। फोर, आवश्यक वस्तुओं को ही खरीदे। हमें ऐसा भी देखने को मिलता है कि कई बार एक सामान्य व्यक्ति बाजार जाने के बाद कई अनावश्यक चीजें खरीदता है, जैसे खाने पीने की चीजें, कपड़े इत्यादि। ऐसा न करे, केवल आवश्यकता वाली चीजें ही खरीदे, इससे आपकी सेविंग्स बढ़ने के चांस ज्यादा हो जाते हैं। फाइव, सही जगह पर करें निवेश। अगर आप पैसे निवेश कर saving करना चाहते हैं तो आपको इस बात का पता होना चाहिए कि आपको कहां निवेश करना है और कहां नहीं। अगर आप निवेश करने से पहले जांच परख कर लेते हैं तो यह आपके लिए एक रामबाण साबित हो सकता है। वही आपको बता दें कि इंटरनेट पर कई चीजें जो आपको निवेश करने हेतु लुभावने ऑफर देते हैं और बाद में पैसा लेकर छूमंतर हो जाती है, तो ऐसी फ्रॉड कंपनियों से बचें और सही जगह निवेश करें।
सिक्स, स्वतः की बचत करें। अपने पैसों की बचत करने के लिए आप स्वयं को आगे आना चाहिए। कहने का मतलब यह है कि इसके लिए आपको अपने खर्चों को सीमित करके पैसों की बचत करनी चाहिए। अनावश्यक पैसों की बर्बादी न करें। सेवन, बनाएं एक निश्चित बजट। अपने खर्चों को सीमित करने के आपको अपनी कमाई के अनुसार अपने खर्चे का एक बजट भी बनाना चाहिए, जो कि महीने के अनुसार होगा। इस बजट में आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि आपके लिए क्या आवश्यक है और क्या नहीं। आपको किस चीज पर ज्यादा पैसे खर्च करने चाहिए, किस चीज पर कम पैसे खर्च करने चाहिए, किस चीज पर पैसे खर्च नहीं करने चाहिए, इत्यादि चीजों का ध्यान आपको रखना चाहिए। एट, निवेश में देखें बचत। अगर आप एक निवेशक हैं या आप निवेश करने में इंटरेस्ट रखते हैं तो आपको इस बात का ख्याल होना चाहिए कि आप जहां पर भी निवेश कर रहे हैं वहां पर आपको क्या ब्याज दर दी जा रही है और आपको निवेश पर कितना रिटर्न मिल रहा है, इस बात का जरूर ध्यान रखें। यह मुख्य फैक्टर है जो आपको कमाई के साथ सेविंग्स करने में भी मदद करेंगे। नाइन, समय का उपयोग करें और साइड में कमाई का करें जुगाड़। अगर आप एक हाउसवाइफ है या आप घर पर कार्य करते हैं तो आपको हमेशा जीवन में कुछ नया करने की सोच रखनी चाहिए। अगर आप अपने नियमित कार्यों के अलावा और भी कार्य करते हैं तो यह आपके लिए एक रामबाण साबित हो सकता है। जितना पैसा आप कमाओगे उतना ही आपको फायदा होगा और आपकी सेविंग्स बढ़ेगी। टेन, तकनीकी चीजें जैसे मोबाइल, लैपटॉप पर बहुत ज्यादा खर्च करते हैं तो यह बात भी विचार करने लायक होगा, क्योंकि यदि आप किसी ऐसे खर्च को बढ़ावा देते हैं जो आपकी बचत को प्रभावित करता है तो आपको ऐसा नहीं करना चाहिए। इसमें आपको अपने तकनीकी खर्चे कम करने चाहिए। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।